इंडे का कौन सा हिस्सा सेहत के लिए ज़्यादा फ़ायदा मंद होता है? नाश्ते में अगर इंडा न हो तो अधूरा सा लगता है, क्योंकि इंडा एक मुकम्मल ग़िज़ाई और तोनाई से भरपूर कुदरती अज्जा है, जिसको दिन में एक मर्तबा तो लाजमी आपको खाना चाहिए। हम ये देखते हैं कि अक्सर लोग इंडे को आधा खाते हैं, कुछ लोग सिर्फ उसकी जर्दी खाते हैं और कुछ उसकी सफ़ेदी को खाना पसंद करते हैं और यूं इंडा भी ज़ाया कर देते हैं और अपने जिस्म की बुनियादी ग़िज़ाइयत भी, लेकिन वो उस बात से अनजान बैठे हैं कि मुकम्मल इंडा हमारी सेहत के लिए किस कदर ज़रूरी है। इंडे की जर्दी के फ़वाइद। इंडे की जर्दी में vitamin A, D, E, K, B छह, बी बारह, folic acid, calcium, copper, iron, magnesium, phosphorus समेत ज़िंक और पैंटोथेनिक एसिड पाया जाता है। उसको खाने से विटामिन डी हासिल होता है जो हमें चुस्त व तवाना रखने में मदद देता है, हमारी हड्डियों को ताकत देता है, धूप में काम करने की सलाहियत को बरकरार रखता है। ये जर्दी आंखों की बीनाई के लिए ज़रूरी है, उसको खाने से आंखें तेज़ होती हैं। इंडे की जर्दी में मौजूद ट्रिप्टोफन और टायरोसिन और अमीनो एसिड दिल के अमराज दूर करने में मदद देती हैं। ये गैर सेहत बख्श L D L blood cholesterol को कंट्रोल करने में मदद देती है। इंडे की सफ़ेदी। इंडे की सफ़ेदी में प्रोटीन चार ग्राम्स, पचपन मिलीग्राम सोडियम, सत्रह कैलोरीज, तीन इशारिया एक ग्राम्स फोलिक एसिड, तीन इशारिया दो मिलीग्राम कैल्शियम और छह इशारिया तीन मिलीग्राम मैग्नीशियम, फास्फोरस नौ इशारिया चार मिलीग्राम, आठ इशारिया पाँच तीन मिलीग्राम पोटाशियम, जबकि कोलेस्टेरोल लेवल सफ़र होता है। उससे हमारा ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहता है। ये माइग्रेन या सर दर्द में मुफीद साबित होती है। उसको खाने से जिस्म का कोलेस्टेरोल नॉर्मल रहता है। सफ़ेदी जिस्म के वज़न में इजाफा नहीं होने देती। ये भी जान लें कि इंडे किस तरह खाए जाएं। इंडे आप नाश्ते में तिल कर न खाएं अगर आपका वज़न ज़्यादा है तो, क्योंकि इंडे में प्रोटीन की मकदार ज़्यादा होती है और कुदरती तौर पर भी तेल उसमें पाया जाता है और फ्राई करने में आप भी तेल डालते हैं, जिससे ये एक भारी ग़िज़ा बनती है। लिहाजा ऐसे लोग जो मोटे हैं वो इंडा उबला हुआ ही इस्तेमाल करें। नाश्ते के अलावा अगर आप खाने के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप तला हुआ इंडा इस्तेमाल कर लें। ऐसे लोग जो ज़ियाबतीस का शिकार हैं वो लाजमी इंडे का इस्तेमाल करें। कमज़ोर और नातवां बच्चों को अंडे के साथ एक गिलास दूध भी दें, उससे उनकी बेहतर नशोनुमा होगी।